हाय गाइस, आप कैसे हैं? आगे देखते हैं आज नेक्स्ट क्लास में क्या देखना है। इससे पीछे वाले क्लास में देखे हैं क्या तवर का प्रयोग। तवर का प्रयोग एक बायां एक दायां, यही ना था। तो तवर्ग एक बायां है एक दायां, तो दायां तवर्ग और बायां तवर्ग का प्रयोग हम पढ़ रहे थे। इसमें तीन रूल मिला, चार रूल मिला था। यदि तवर्ग पहले आता है, यदि तवर्ग बाद आता है तो प्रयोग किए थे, यही नहीं देखे थे। तो आज नेक्स्ट क्लास में देखेंगे क्या, यदि तवर्ग के बाद टवर्ग का व्यंजन आता है, प्लस देंगे तो समझ में आ गया, टवर्ग का व्यंजन आता है या तवर्ग का, तो भी तवर्ग का जो है प्रयोग बायां और दायां दोनों का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल है टत, टत लिखना है टत, उसके बाद जैसे है तत् लिखना है तत् तत्। देखिए ध्यान देना है कि यदि तवर्ग पहले हो या तवर्ग बाद, यदि उससे पहले तवर्ग मान लीजिए तवर्ग के बाद तवर्ग आया है या तवर्ग के बाद स आया है, तो ये तवर्ग और तवर्ग में स जो आया है ये भी दायां बायां दोनों प्रयोग किया जाता है। तो यदि तवर्ग बायां का प्रयोग किया जा रहा है तो आगे कंसोनेंट जो तवर्ग या स आता है तो वो भी बायां का ही प्रयोग करेंगे। यदि तवर्ग दायां का आता है तो ये भी तवर्ग या स हो तो दायां का ही प्रयोग किया जाएगा। जैसे तत् यदि हम बायां का प्रयोग करें तो ये भी बायां का होना चाहिए, यदि दायां का प्रयोग करें तो ये भी दायां का होना चाहिए। ये नहीं कि हम ये प्रयोग करके ये गलत, आगे मिलेगा रूल सही होगा, लेकिन हमेशा यही प्रयोग करना है। जहां आपको आउटलाइन यदि इसकी ज़्यादा ये सिंगल रहता है तो चलेगा, यदि कोई और इसके साथ कंसोनेंट है तो वहाँ पे चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ तस है, यदि हम बायां का प्रयोग करें तो ये भी बायां का प्रयोग करें, यदि दायां का प्रयोग करें तो ये भी दायां का, राइट। आगे देखेंगे रूल है, हमेशा इसे याद होना चाहिए कि यदि तवर्ग और सा का भी प्रयोग पढ़ना तो इसी समय बता दे रहे हैं, और सा की पहले कोई वॉवेल यानी स्वर आए तथा आए तो त वर्ग, इसके पहले आए तो बायां तथा त वर्ग और स के बाद कोई स्वर आए तो दायां त वर्ग और स का प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल देखिए, बात की जाए कि यदि तवर्ग और स के पहले कोई भवेल आता है तो तवर्ग बायां का प्रयोग किया जाता है, और तवर्ग और स के बाद कोई स्वर आता है तो दायां तवर्ग या स का प्रयोग किया जाता है। जैसे बोला जा रहा है कि तवर्ग के पहले कोई भवेल आता है, जैसे आत या अत आया है, पहले आया है कि नहीं, जैसे में आपका इत, समझ में आ रहा है, जैसे में ओत या ओद या ओदा, देखेंगे ये आत आया है, त के पहले भवेल आया है, त के पहले तो कौन सा बायां का प्रयोग किया जाएगा, बायां का प्रयोग किया जाएगा। आ भवेल होता है फर्स्ट प्लेस डैश डैश लगा दें। सेकंड प्लेस पे यदि ये है अत, तो अत त है, पहले भवेल आया है तो त, त के पहले अब भवेल मोटा डॉट, तो यह बायां का प्रयोग किया जा रहा है। जैसे इत है, इत बायां का, क्योंकि त के पहले भवेल है तो बायां, ई भवेल थर्ड प्लेस पे, थर्ड प्लेस पे। ओदा लिखना है तो ध्यान दीजिए, ये यहाँ भी भवेल है, यहाँ भी भवेल है, तो हम पहले कंटिन्यू से पहले भवेल देखेंगे, उसके अनुसार लगाएंगे। तो पहले आया है तो बायां दा है, और इसके पहले भवेल ओ सेकेंड प्लेस पे, और दा के बाद अब दा। यदि बात किया जा रहा है कि स के बाद या तवर के बाद कोई भवेल आता है, जैसे सा या दा या ता, जैसे, जैसे यहाँ पे ताम या दाम, देखिए कैसे बनेगा। बात किया स के बाद यदि कोई भवेल आता है तो स हो या तवर दायां, यहाँ पे बात किया जा रहा है दायां, स के बाद दायां, दायां है, स के बाद भवेल आया, स के बाद लगाएंगे। त के बाद द के बाद आया तो द ये लिखेंगे, क्योंकि द के बाद आया तो कौन सा लिखेंगे दायां, तो दायां का हम प्रयोग करेंगे तो द के बाद आ भवेल, त के बाद आ भवेल, त के बाद लाइट में त के बाद आ भवेल आ रहा है ता ता, ये दाम आ रहा है तो मोटा कर देंगे दाम भवेल। समझ में आ गया होगा। तो ये सारे तवर्ग, जितने भी तवर्ग का प्रयोग बायां दायां था वो समाप्त हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कीजिएगा आप लोग, इसमें लेसन है बना लीजिएगा, जैसे यहाँ पे आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तवर्ग में लेसन है एट नाइन, एट और नाइन, जो बुक हम बोले थे ऋषि पढ़ा लिखा, उसमें एट और नाइन बना लेना होगा, ठीक है। आगे हम पढ़ेंगे और टेन बनाना होगा तो टेन और इलेवन भी बना ले सकते हैं। उसके बाद स और म न का प्रयोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं आगे नेक्स्ट क्लास की ओर। Thank you so all student.